Sansani of India.
Anti extortion and kidnapping cell crime branch Sunlight colony की टीम ने नकली इंजन ऑयल बनाने वाले एक ऐसे गैंग का भंडाफोड़ किया है जो ब्रांडेड लुब्रिकेटिंग इंजन ऑयल बनाने वाली कंपनियों की हुबहू पैकिंग में नकली लुब्रिकेटिंग इंजन आयल भरकर पेट्रोल पंपों व मोटर मैकेनिकों की दुकानों पर सप्लाई करता था। क्राइम ब्रांच ने फैक्ट्री ओनर सहित कुल सात लोगों को गिरफ्तार किया है, जिनकी पहचान विवेक त्यागी, मोनू कुमार, कमल, गौतम, राजेश, अनिल कुमार और सत्येंद्र के रूप में हुई है। विवेक त्यागी फैक्ट्री का ओनर है, जबकि बाकी सभी आरोपी फैक्ट्री में मजदूर के रूप में काम कर रहे थे। पुलिस ने फैक्ट्री से नकली तेल से भरे पांच ड्रम, नकली लुब्रिकेटिंग इंजन आयल से भरे कैस्ट्रोल, बॉश व सर्वो कंपनी के एक लीटर वाले हजारों डिब्बे व पाउच, ब्रांडेड कंपनियों के नाम पर प्रिंटेड खाली प्लास्टिक कंटेनर, पाउच, नकली स्टीकर, एक ऑटोमेटिक बड़ी सीलिंग मशीन, एक मैनुअल छोटी सीलिंग मशीन व पैकिंग मटेरियल बरामद किया गया है। दिल्ली एन सी आर के कुछ पेट्रोल पंपों व मोटर मैकेनिकों की दुकानों से ब्रांडेड कंपनियों के lubricating engine oil bike, car व ट्रक के इंजन में डलवाने के बाद इंजनों के खराब होने की शिकायतें अचानक बढ़ गई थी। यह खबर उड़ती उड़ती क्राइम ब्रांच सनलाइट कॉलोनी में तैनात हेड कांस्टेबल गुरुविंदर तक भी पहुंची। हेड कांस्टेबल गुरुविंदर ने यह जानकारी इंस्पेक्टर अमित प्रकाश के साथ शेयर की। इंस्पेक्टर अमित प्रकाश ने हेड कांस्टेबल गुरुविंदर की जानकारी को गंभीरता से लेते हुए उन पेट्रोल पंपों व मोटर मैकेनिकों की दुकानों की लिस्ट तैयार की जहां से ब्रांडेड कंपनियों के लुब्रिकेटिंग इंजन आयल डलवाने के बाद बाइक, कार व ट्रक के इंजनों के खराब होने की शिकायतें आ रही थी। सच्चाई जानने के लिए इंस्पेक्टर अमित प्रकाश खुद सादी वर्दी में ग्राहक बनकर सस्पेक्ट पेट्रोल पंपों व मोटर मैकेनिकों की दुकानों पर गए और वहां से नकली कैस्ट्रोल लुब्रिकेटिंग इंजन आयल का एक डिब्बा व कैस्ट्रोल की आथोरिज शॉप से भी असली कैस्ट्रोल लुब्रिकेटिंग इंजन आयल का एक एक डिब्बा व कुछ पाउच खरीदे। नकली कैस्ट्रोल लुब्रिकेटिंग इंजन आयल के डिब्बे व असली कैस्ट्रोल लुब्रिकेटिंग इंजन आयल के डिब्बे की हुबहू पैकिंग को देखकर इंस्पेक्टर अमित प्रकाश भी चकमा खा गए। इंस्पेक्टर अमित प्रकाश ने कैस्ट्रोल लुब्रिकेटिंग इंजन आयल के असली और नकली डिब्बों को उलट पुलट के देखा तो एक बहुत बड़ा सुराग उनकी पकड़ में आ गया। सुराग था डिब्बे पर प्रिंट बारकोड। असली डिब्बे पर बारकोड गहरा और क्लियर था, जबकि नकली डिब्बे पर बारकोड धुंधला था। इंस्पेक्टर प्रकाश ने असली और नकली डिब्बों पर प्रिंट बारकोड को स्कैन किया तो ब्रांडेड लुब्रिकेटिंग इंजन ऑयल के नाम पर नकली लुब्रिकेटिंग इंजन आयल बनाने वाले एक बड़े गैंग का भंडाफोड़ कर दिया।
ये इंजन ऑयल का पाउच है। ये बाइक और स्कूटरों में डाला जाता है। ये इसे सर्वो टूटी engine oil, lubricate engine oil बोलते हैं। ये देखने में हूबहू असली लग रहा है, लेकिन ये असली नहीं है। ये पैकेजिंग ही असली है इसके अंदर, लेकिन इंजन ऑयल जो है वो सारा नकली भरा हुआ है। और आप ये देख सकते हैं, ये एक लीटर वाला इंजन ऑयल का पैकेट है। ये देखने में हूबहू असली लग रहा है। ये कैस्ट्रोल कंपनी का है और इसको देखकर एक आप एक बार में आप देखेंगे तो आपको बिल्कुल भी आप अंदाज़ नहीं लगा सकते कि ये नकली, इसके अंदर नकली इंजन ऑयल भरा हुआ है। पैकेजिंग से लेकर प्रिंटिंग से लेकर और इसकी क्वालिटी तक इसको एक नज़र में आप इसको देखेंगे तो आपको लगेगा बिल्कुल ही असली है, लेकिन ये असली नहीं, इसके अंदर नकली इंजन ऑयल भरा हुआ है।
इंस्पेक्टर अमित प्रकाश चाहते तो जिस मोटर मैकेनिक की दुकान से नकली कैस्ट्रोल लुब्रिकेटिंग इंजन आयल का डिब्बा खरीदा था, उस दुकानदार को नकली माल बेचने के आरोप में गिरफ्तार कर मामले को बंद कर सकते थे, लेकिन ऐसा करने से दिल्ली एन सी आर में नकली लुब्रिकेटिंग इंजन आयल बिकना बंद नहीं हो पाता। इंस्पेक्टर अमित प्रकाश अच्छी तरह से जानते थे कि अगर मोटर मैकेनिक के किसी एक भी दुकानदार से सीधे नकली लुब्रिकेटिंग इंजन आयल के बारे में पूछताछ की तो नकली इंजन आयल बनाने वाला गैंग अलर्ट हो सकता है। इसलिए इंस्पेक्टर अमित प्रकाश ने ब्रांडेड कंपनियों के नाम पर नकली लुब्रिकेटिंग इंजन आयल बनाने वाले पूरे गैंग को दबोचने की योजना बनाई। पूरे गैंग को दबोचने का एक ही रास्ता था, वो था सप्लायर। इंस्पेक्टर अमित प्रकाश जानते थे कि सस्पेक्ट दुकानों पर नकली लुब्रिकेटिंग इंजन आयल की सप्लाई देने कोई न कोई सप्लायर तो जरूर आता होगा। अगर उस सप्लायर का पीछा किया जाए तो नकली लुब्रिकेटिंग इंजन आयल के गोदाम या फैक्ट्री का पता चल सकता है। इंस्पेक्टर अमित प्रकाश ने सस्पेक्ट दुकानों पर नजर रखने के लिए सादी वर्दी में पुलिस वालों को तैनात कर दिया, ताकि सप्लायर कभी भी सप्लाई देने आए उसका पीछा कर ठिकाने का पता लगाया जा सके। आखिरकार इंस्पेक्टर अमित प्रकाश की योजना कामयाब हो गई। कुछ दिन के इंतजार के बाद सस्पेक्ट दुकानों पर एक सप्लायर ब्रांडेड कंपनी के नाम पर नकली लुब्रिकेटिंग इंजन आयल की सप्लाई देने आया। टीम ने सादी वर्दी में सस्पेक्ट सप्लाई का पीछा करना शुरू कर दिया। दिन भर अलग अलग दुकानों पर सप्लाई देने के बाद सप्लायर गांव खेरा खुर्द में एक काले गेट वाले गोदाम पर पहुंचा। टीम ने इलाके की रैकी की तो पता चला कि इसी काले गेट के अंदर नकली लुब्रिकेटिंग इंजन आयल बनाने की फैक्ट्री है।
मैं खैड़ा खुर्द विलेज के प्लॉट नंबर आठ सौ सोलह के सामने खड़ा हूं। इसी प्लॉट के अंदर मुख्य आरोपी विवेक त्यागी नकली इंजन ऑयल बनाने की फैक्ट्री चला रहा था। उसने बाकायदा यहाँ पर बड़ी बड़ी मशीनें लगा रखी थी और छः सात एम्प्लॉय रखे हुए थे और उनको यहाँ से पूरी दिल्ली एन सी आर में वो नकली इंजन ऑयल की सप्लाई करता था। आप ये देख सकते हैं मेरे साथ पीछे।
नकली लुब्रिकेटिंग इंजन आयल बनाने की फैक्ट्री का पता मिलते ही आरोपियों को दबोचने के लिए डी सी पी क्राइम राजेश देव ने सुशील कुमार ए सी पी की सुपरविजन व इंस्पेक्टर अमित प्रकाश के नेतृत्व में A S I Ram Kumar, Naresh Kumar, Manoj Kumar, Ramcharan, A S I Rohit Kumar, Taleem, Yogendra Kumar, Praveen, head constable Guruvidar, Somesh, Tej Pratap व कांस्टेबल अनुज की एक टीम का गठन किया। टीम ने प्लॉट नंबर आठ सौ सोलह खेड़ा खुर्द दिल्ली में छापेमारी कर फैक्ट्री मालिक सैंतीस वर्षीय विवेक त्यागी के साथ फैक्ट्री में मजदूर के रूप में काम कर रहे तीस वर्षीय मोनू, बीस वर्षीय कमल, अट्ठाईस वर्षीय गौतम, इक्कीस वर्षीय राजेश, सत्ताईस वर्षीय अनिल कुमार व पच्चीस वर्षीय सत्येंद्र कुमार को भी मौके से दबोच लिया।
आरोपी इतना शातिर था कि वो नकली इंजन ऑयल को असली दिखाने के लिए असली हुबहू जैसी चीज़ों को इस्तेमाल करता था। ये देखिए बीस लीटर की बाल्टी है कैस्ट्रोल की, इसे देखकर कोई भी अंदाज नहीं लगा सकता कि ये इसके अंदर जो भी इंजन ऑयल होगा नकली होगा। देखने में बिल्कुल असली असली तरह लग रही है। इसकी प्रिंटिंग, प्लास्टिक क्वालिटी और इसके अंदर जितना भी आप इसको देख लीजिए, जितना भी मेटल लिखा हुआ है सभी और असली जैसी बाल्टी आती है वैसे ही इस पर लिखा हुआ है। एक पहली नज़र में कोई भी देखकर अंदाज नहीं लगा सकता इसके अंदर नकली इंजन ऑयल होगा।
मुख्य आरोपी विवेक त्यागी उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद का रहने वाला है और दोनों पैर से दिव्यांग है। ये पहले आयल कंपनी में अकाउंटेंट के रूप में काम करता था। वहीं से इसने डुप्लीकेट लुब्रिकेंट के धंधे के बारे में जाना। बाद में इसने खुद का काम शुरू कर दिया। ये मुंडका के अपने जानकार उमेश जैन से उपयोग किया हुआ कच्चा तेल खरीदता था। पैकिंग मटेरियल सहित अन्य सामान ये ट्रांसपोर्ट नगर के पप्पू नाम के शख्स से खरीदता था।
आप ये देख सकते हैं, ये चालीस मिलीलीटर के पाउचों को भरने और सील करने वाली एक छोटी मैनुअल मशीन है। आरोपी इसी मशीन से अपने जो उन्होंने नकली इंजन ऑयल बनाने का जो गोदाम फैक्ट्री बना रखी थी, ये मशीन उसमें लगा रखी थी उन्होंने। और इसी मशीन से जो ऑटो और बाइकों में जो टूटी इंजन ऑयल डाला जाता है उसके छोटे छोटे पाउचों को इसी मशीन से मैनुअल तरीके से वो पैक करते थे। और इस मशीन को आप ध्यान से देखिए, ये छोटी सी मशीन देखने में भले ही छोटी मशीन है, लेकिन ये इतनी फाइन क्वालिटी में पैकिंग करती थी कि असली और नकली की पहचान करने में बड़ी परेशानी होती थी। ये देखिए छोटी सी मैनुअल मशीन है और इसी मशीन से चालीस एम एल के अपने पाउचों को पैकिंग करते थे।
गिरफ्तार सभी मजदूर यू पी के रहने वाले हैं और काम की तलाश में दिल्ली आए थे। यह सभी Vivek Kumar Tyagi से मिले और उसके कारखाने में मजदूर के रूप में काम करने लगे। मौके से पुलिस ने आरोपियों के कब्जे से चौदह लाख रुपए के नकली कैस्ट्रोल इंजन ऑयल के उनसठ कार्टनों में नौ सौ मिलीलीटर के कुल ग्यारह सौ अस्सी डब्बे, Bosch duplicate Engine Oil का एक कार्टन जिसमें नौ सौ मिलीलीटर के कुल पंद्रह डब्बे, कैस्ट्रॉल कंपनी के छह सौ पाँच खाली डिब्बे, बॉश कंपनी के दो सौ पचपन खाली डिब्बे, तीन सौ तिरपन डब्बों के ढक्कन, पांच ड्रम, प्रत्येक ड्रम में दो सौ पाँच लीटर नकली आयल, बीस, पंद्रह व दस लीटर की पचहत्तर खाली कैस्ट्रॉल कंपनी की बाल्टी, पैंतीस बकेट कैप्स, सर्वो सुपर दो टी के उनतीस कार्टूनों में भरे आठ हज़ार सात सौ पाउच, चालीस मिलीलीटर के पाउचों को भरने और सील करने वाली एक बड़ी ऑटोमेटिक व एक छोटी मैनुअल मशीन, एक बोतल कैप लॉकिंग मशीन, छह सौ Castrol active bottle cap barcode, Servo company का चालीस मिलीलीटर के पाउच का एक रोल, बॉश कंपनी के बारह सौ चौहत्तर स्टिकर स्ट्रिप्स बरामद किए हैं। गिरफ्तार सभी आरोपियों की पहले की कोई क्राइम हिस्ट्री नहीं मिली है। अधिक अधिक बरामदगी और सह आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए जांच टीम लगातार छापेमारी कर रही है। Sansani of India network.
Castrol में जो इंजन ऑयल आता है एक्टिव, उसकी असली और नकली की पहचान कैसे करें। कैस्ट्रोल के अंदर सबसे ज़्यादा मार्केट में नकली ऑयल आता है, तो इसकी पहचान कैसे करें ये बहुत ज़रूरी है। अगर नकली ऑयल जो होगा, यानी कि जो ख़राब ऑयल है, उसको अगर आप अपनी बाइक में या स्कूटी में यूज़ करोगे तो उसका इंजन में काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो पहचान करने के लिए सबसे सिंपल तरीका देखिए दोस्तों ये है, जो असली ओरिजिनल जो इसका डिब्बा होगा इंजन ऑयल का, उसका जो कैप होगा, ये उसका कैप आप देख सकते हैं। दो कैप मैं आपको दिखाता हूँ, पहले एक आप ये देखिए, उसके बाद आप ये ये देखिए, तो देख सकते हैं आप ये कितना क्लियर है। इसका जो बार कोड बना हुआ है ऊपर और जो नंबर लिखा हुआ है ये बिल्कुल क्लियर आ रहा है। आप आप इसमें देख सकते हैं, ये देखिए आप, ऐसा लग रहा है बिल्कुल देखने से ही नकली लग रहा है कि किसी ने ऐसी छाप दिया हो इसके ऊपर। ये तो दोस्तों सबसे बड़ी पहचान यही है इसकी। ये असल में क्या करते हैं लोग कि इंजन ऑयल के जो खाली डिब्बे होते हैं मैकेनिक लोग से ख़रीद के लेके जाते हैं, उनको साफ़ कर कर उसको उसके अंदर एक लाल घोड़ा करके एक इंजन ऑयल आता है खुला हुआ, जो कि सत्तर अस्सी रुपये लीटर आता है, उसको उनमें भरकर और एक नया एक ये कैप लगाकर इसकी उसको मार्केट में बेचते हैं। और ये ऑयल डालने से आपके इंजन में क्या नुकसान होगा वो मैं आपको बताता हूँ। ये जो ऑयल होता है ये बड़ी बड़ी मशीनों में डलता है, इसकी विस्कोसिटी बहुत ज़्यादा होती है, ये बहुत ही मोटा ऑयल होता है। और दूसरी बात यह है कि ये इसके जो हीटिंग मतलब गर्म होने के बाद जो इसकी क्वालिटी होती है वो भी बहुत बेकार होती है। ये अगर आप इसको डालने के बाद बाइक को अगर आधा घंटा चलाएंगे तो उसके बाद आप देखेंगे इंजन ऑयल बिल्कुल पानी जैसा हो जाएगा, बिल्कुल पतला। तो वो लुब्रिकेशन सही से कर ही नहीं पाएगा और इंजन जो है वो उसके जो पार्ट्स है वो वियर टीयर होंगे। इंजन ऑयल तो इसलिए ये इंजन ऑयल डालना बिल्कुल बेकार है गाड़ी के अंदर। तो आप इस तरीके से इसकी पहचान कर सकते हैं कि जो कैप पे बारकोड बना हुआ है ये जो है बिल्कुल साफ़ होगा। अगर मान लीजिए जैसे इसके ऊपर बना हुआ है बिल्कुल साफ़ है, और दूसरी तरफ ये देखिए आप, ऐसा लग रहा है किसी ने छाप दिया हो। और अगर आप और पूरा इंजन ऑयल का पूरा डिब्बा चेक करेंगे तो लगभग सारी चीज़ें सेम है, क्योंकि डिब्बा तो ओरिजिनल ही है। ये साफ़ करके इसको मार्केट में उतारा जाता है, हर चीज़ इसकी सेम है, इसकी बनावट, इसकी लिखावट। हाँ, ये स्टिकर शायद वो दोबारा लगाते हो क्योंकि मेरे को भी डाउट हो रहा था। ये आप देख सकते हैं, शायद कैमरे में ना नज़र आए, इसका जो स्टिकर का जो कलर है और इसका जो कलर है वो दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है। ये थोड़ा सा ओरिजिनल टाइप है, थोड़ा दिख रहा है अच्छे से, इसका कॉन्ट्रास्ट ज़्यादा है, इसका कम है। और दूसरी बात अगर लेबलिंग की देखी जाए और जो होती है वो लेबलिंग लगभग सब दोनों में सेम है। आप देख सकते हैं इसकी लेबलिंग जो है, और अब ये वाला देखिए, इसकी लेबलिंग दोनों की सेम है, क्योंकि डिब्बा तो लगभग एक जैसा ही है, बस जो सील करते वक्त जो ये ढक्कन होता है ये अलग होता है।
क्राइम कहीं भी और क्रिमिनल किसी भी भेष में हो सकता है। रहे हर पल चौकस और हाँ, क्राइम की खबरों से अपडेट रहने के लिए sansani of India YouTube channel को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना न भूलें।
कड़ी नजर, खरी खबर और सच दिखाने की हिम्मत, सच दिखाते हैं हम। sansani of india हिंदी साप्ताहिक न्यूज़पेपर हर रविवार आपके द्वार, वो आप तक पहुंचाता है क्राइम से जुड़ी सभी खबरें सिर्फ पांच रुपए में। कहीं डर तो कहीं दर्द, कहीं आत्महत्या तो कहीं हत्या, कहीं साजिश तो कहीं रंजिश। हर जुर्म का करेंगे पर्दाफाश। देखें हर रोज रात साढ़े दस बजे sansani of india. राष्ट्रीय राजधानी नई दिल्ली से प्रकाशित हिंदी दैनिक समाचार पत्र विजय न्यूज हर रोज आपको कराता है देश विदेश, खेल, कारोबार और आपके आसपास की घटनाओं से रूबरू मात्र दो रुपए में। विजय न्यूज की खबरें हिंदी में पढ़िए कहीं भी कभी भी। बस लॉग इन करें W W W dot Vijay news dot in.